हेलो एवरिवन मोस्ट वेलकम टो वर चैनल राइट ओन तांजे तुसी भी त्यारी का रहे हो पीस टेट देली सी टेट देली जा मैथ मास्टर केट देली तो जुरूर सब्सक्राइब करो इस चैनल नुए तो हड़ली बहुत जादा हैल्फुल होएगा आज आप स्टार्ट क केला कुल हो कृण और अपा स्टार्ट केता हो जिए में प्रतम पूर्लिटीया के शा OUT ही तिन तरजाराछ लेर्णिंग डिस्कूस भी कर चुके हैं जर्मेक के डिस्ग्राफिया या डिसकलोगोडिया दिस्प्रेजिया और दिसलेक्सिया इं चारों इं सैंदभिना यहां क्योंने एधी रीजन ने और भी आपा प्रेविस वीडियो देख चुकियां ठीके जी ता प्रोपली अगर आप गाल करें जो स्टार्टिंग एस टॉपिक दियो हो चुकिया ओ प्रेविस वीडियो जिकर तुछ तक नहीं देख सकते हो आफ्टर था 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 समझ आजएगा तहौं के लिए ऐगे अगे कंटीनीव कर देखने फिफ्ध डिस ओडर तो स्टार्ट कर देया है उस तो बार आप देखांगे कुछ इंपोटन ने जो ठीके लेर्निंग डिसिबिलटीज ते पहला भी मैं सहां था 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 सीं और दासने लिए किये टोपिक है यहनों बिल्कुल भी इग्नोर ना करियो ठीक है इंपोर्टेंट टॉपिक है तो चलो देख दें इस टॉपिक नूँ पहले चाहर ने जो आप डिस्कुस कर चुग है फिफ्ट तो स्टार्ट कर देयां बी ओडी हुन बी ओडी की हुंद है उसनों समझ लेने या बी ओडी पुडी, अपके अपा फुल फाम देगाल कर दे ते भी ओडी दी फुल फुल फ़ाम दे सामने लिखी ओ हुए ये बोडी डिस्मॉफिक डिसोडर दे विच बीचिछ देखो बोडी तो ही क्लियर हो रहे है मतलब अपने बोडी ना कुई चीज है ठीक है जो कोई प्रॉब आपा कह सकते हैं कि अन्हों लगदे हैं हंजी मोटा हो गया जा कुछ भी ठीक है फोर इग्जांपल एही पिच्चर काफी कुछ था नहीं दासरी है ठीक है एदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है आपा देख पारे हैं बट जो पिच्चर है उस देविच उसनों खुद नहीं ल आपनों देख पारे हैं तो पना देख पारे हैं तो थोड़ली बहुत प्रोब्लम है भी तो बिल्कुल हुआ है और तो गाल करें अ विटो कुल थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है हम वृत है माइनर जी के बिल्कुल माइनर्जी हो जी मतलब बहुत छोटी जी के प्रॉब्लम, ृप्रॉब्लम होfar गी और भड., उप खास बडाइशन हुदहें छीक जी कै के, सकते हैसा हुद्धिनेशन हों और Chief माइनर 피부 जी आपा BOD बोल दिए, मतलब body dysmorphic disorder, ठिके जी इसनो dysmorphia भी किया जांदा है, ठिके जी ता इसनो नाम लाने टिस्शे नोट कर सकते हूं, इसनो dysmorphia भी किया जांदा है, के दिस्मोर्फिय घिके जी त Tak 這 इस नाम नालभी इसनों जाने आ जानें पर पाद यह है अब मायजी तेंशन यह मतलब की यह किसे जो बच्चा है टेंशन दिविच रहन दनाव रहन दो कह ऐब भुशतो कि हल्के पदर दातना तंब ल्कल कि पदर्द तना आपके सकते हैं कि लगातार उस तिएंपर बढ़ेया रहन डहीं जीजित्त सट सप्लांड हमें लौक टर्म सब्सक्राइब भी सब्रसाइबिंद ऑन भी लॉड टर्म हो जावेव में कर दी जरुए एक पूसमें कंपैने साम उस्तों कमुखरां कितनी समयाना कर दी डेप्रेशन के पर इस की तर्म करना चुरूर यह जरूहां, तो बिल्कुल इन वाल पूरा पूरा त्यान आपनु देना चाहिंदे एट इस तैमिय तुसे समझ गए होंगे दिस्थेमिया दी वीच आप पड़या पूरी चंगे तरी के निल की चीज हुंदी है दिस्थेमिया की है हलके जी पदर्दा तना है पर जदो ही हलके पदर्दा तना लंबा चला जांदा है लॉंग टर्म देविच चला जांदा तो थे डिप्रेशन दी शुरुआता पानू नजर आंदिया बच्चे आंदी ठीक है तो सिंबल्स आप की कर सकते कि बच्चे सैड आपर्षेल प्रींध प्रेंदे ने ठीक है चुप प्रेंदे ने तहां कुछ थात्यर कुछन दे तो सेवंध कर यह लोकरण छो देखिए था थिखिस्थेजिया कि होंदा जैक है तो अनुच प्रेंदे कार सिंबल्स करें तो jusid moved ahores तोरी की है सिंबल्स ने सधता की हिए सं अन्हें यहाँ दो बुट मैंने पंच टासा एक हथा प्रोप्लमाटी प्रोप्लम्याँ भीम्हाु यूथ सबना नंहें जीना नमσιे ह्ट a sato सब्सक्राइब संद्रेखrans打ma मांच त्धेन टेहर रिंघ माँट आपने निमाग काम कर देया करते हैं पूल थे लिफेक्टीरला भी डिल्वाज को अपने ब्रेंग्टीरी सीनी चक्हिक्शना हम खेंठे थे जिवाब्स इस घूयरशबCar göster maxima दिश फेजिया देविच हो दो बारदासरिया इंपोर्टेंट है ठीक है जी तब इलकुल इही कोदो हुंद है जो तो किते ना किते आपके सकते एजीली के अपना function बोलन टाइम चा लेंगविज नो यूज करन टाइम प्रोपली कियागा function प्रोपर नहीं करदा दो करना काम प्रोपली निकारदा बैन बूल यूज वाए उजबं प्रोपली कर फोपन देविच हो वे अगर पर गाल करिए को ब्रेंटाइम प्रेंटार इस अपना ब्रेंटार लेमिज्च प्रोपली फंक्शें नही कर पान था जीदे करके लेंगविज दिसॉर्टर हों द ने फेक्ट कर दिया, speech नू कर दिया, minto say, baller नू कर दिया, understanding speech नू कर दिया, समझन दे विच हुई जो है, हुँ देखो, जो बोलनी सहीद रिके ना पारे तो मतब समझन दे विच कितने कितना नो की होईगी, लेंगें, language,那就, language से करते हैं, लेंगें दे किने skills हाँ, 4 होगी, listening, speeding, speaking, reading,writing, listening, listening मतलब समझना, speaking मतलब speech दी चाह जाना है, reading और रिटिंग ता है तो बिल्कुल कितने ने किते है, four the four skills उनों एफेक्ट कर दी है थीके, but mild level एफेक्ट दी उपर, हल्के पदर दी उपर बिल्कुल एह तो सी मेज तो समझ पार होंगे, कि बच्छे नो अपा कैसा दे कि एजुकिस्ट ने ओपर वाइड कर वानी चाहिए ठीक है, जिदने लाउन दे जो लैंग्वेज डिस ओर्डर है, उनों completely दूर गिता जा सके, अफेजिया, अफेजिया की हुंदे है, हुन बो सारे है अफेजिया दे बच्छा नहीं कर पान दा, सुनो की हुंदी है, दिक्कत हुंदी है, अने बल हुंदी है कम्मिकेशन दे विछ ठीक है, अथे फरक किया जांदे, सब्सक्राइब, जिसनो अद्धे भी कर पार है या, इस दोना चीडिफरेंस की है मतलब अगर कोई इंजरी है साथ जी सुन आप पर पाश्र देविछ बोल सकते हैं जाबी देविछ कि तेने कि अपनी है इंजरी है ठीक है दिमाग देविछ हो सकता है बच्पन देविछ कोई चोट लगी है विज़ित करके अपर प्रपली जब फीजिकली कोई भी है ता ब्रेंटीमर हो सकते है ईसिज हो सकते हैеп्यों हो सकते है और फेस्जिकली कोई किझा भर जो प्रकॉपर कारन बाँ बाँ भेच्पनामच मेडिकल अगर लार्व कारन क्वे बिसक्स तेसे हैं लोगा है जाने अगर अभारısı स्टेञ पॉसटे टौल के दौल वाप यոगार फिर इना अफेजिया घरता है पर अगर जाल करा दी ग pig लीजन निद्धिकल और रचेर का बोल में पूप कंडि़ौनर के बिशूमें है clear है उमीद है clear हो गया होगा तो हनो ठीक है जी दुबारा देख लेने आफेजिया दे विच हो और की की हुंद है अफेजिया नो अपा दोनों वास्ते यूज कर सकते हैं ठीक है अगर तो अप्शन दे जिता है जानदा है कि फोर एक्जांपल अटकोल कोश्चिन आनदा है क कि लेंग्विज डिसोर्डर केड़ा है तो अटकोल अफेजिया जा दिसफेजिया दोना विच एक उप्शन होएगा दोनों नहीं होनगे ठीक है तबट आपको अगर अगर आपको कहिए तो दोनों कंडिशन वास्ते आप अपा अफेजिया नो यूज कर सकते हैं मीन तुस आपको अफेजिया दिसफेजिया विधा क्लियर हो गया होएगा दोना विच इफ्रेंस इंपोर्टेंट है क्लियर इननों माइंड देविच रख्यों रिपीट करांगे जदो और जंगीतर के ना हो जएगा दोबारा अपा गाल कार देयां कुछ हो डिसिबिल्टी हों दिय जसना आप ओड़िजियम स्पेक्ट्रम डिसोडर भी बॉल दियां ठीक है उन देखो एदे विच की है एदे विच डिवलप्मेंट डिसोडर है मतलब बच्ची रांगितने किते विकास ही सही तरी किनाल नहीं हो पा रहे है उन एदे विच की है पहली गालते है दित्ती किन सब्सक्राइब डिसोडर हो रहे है एदा मतलब सिर्फ एक चीज नहीं होगी एद्दानी है कि सिर्फ लैंगिज नहीं डिवलाप हो रही है जैफिर अगर आप कहिए सिर्फ विहेवियर ने अच्छा कार रहा है ठीक है जैफिर कुछ भी डेवलप्मेंट दीविच सारी सार जैफिर कोगनिटिव भी हो सकता है और लैंगिज दिना लेटर हो सकता है ठीक है और फीजिकली हो सकता है ठीक है मतलब हार इक पाक्षे देविच इंकलोड़ हों देख लाए नहीं हो निसनों ठीक है एद आप देखी चुकिया कि किन दोर दित्तिगीशी और किस देनों ओ लोगेैलना मनाया जानद है तो लिटकूल लेंगेज रिलेटर पिरॉबलम इट राइल ए लेवल देखो जोँ सब्सक्राइब प्रीएज किता शी ओफेजिया देःने पर ऊफीर के लाएज सिल किसियो आ नहीं को जान देखा कित थैण सब भीकार येफरल का रहे हों इस र at high level ठीक है और चार ओप्शन ने जिरे विच एक अफेजिया है और एक ओप्शन तो हाड़िकॉल एसडी है एसडी मतलब ऑटोजिम स्पेक्ट्रम डिस ओडर है तो दोना देविच अगर हाई लेवल दिगाल किते ता अपा एसडी वल जावांगे क्योंकि जो दो लेंग्विज प्रॉब्लम में हाई लेवल ते हो जान दी है तो वह केड़ा डिस ओडर आंद है जो त्यान हो रिपिटेट विहेवियर कर दे बार वार रिक वी चिजनों रिपीट कर दा रहें ठीक है रिस्पोंस उस अब हुट देरी नाल आपानू मिल धै ठीक है ओ की कर दे आई कॉंटेक्ट नहीं बना पांदा इसे क्रोस कालो नोट लिख लो नाल ठीक है आई कॉंकि मिल गल जो नहीं पानधा क्यों क्यों कितना की चयर नेचुरा हों करकी यह आई कॉंटेक्ट नहीं भणा पानदा मतलब इक तरिक केनल उपका साफश अभद और अगोन्वी गुमी तो अगी तदा डा बच्चे दे विकासी जिविगायोना नहीं होय युदो इवी शोसल ड और कोई चीज नो बार-बार रिपीट भी कार दे रहन देने ता ओही चीज आगी तुसे देख पारे हो लो शोशल कोगनिशन मतलब इक तुसी रिलेशन बोल सकते हो ठीक है कि और ना दर जो समास दे विच जो रिलेशन हों दा है वो अच्छा नहीं होंदा प्रोब्लम सॉल् वह जड़ आपके इसाद है कि emotional हों देने ठीक है और नाल नल जड़ी ओना दिया लोजिकल ठीकिंग हों दिया जिमें problem solving skills हों दियाने मतलब आपके इसाद है mental development तो और वह बहुँ जड़ाए effect हों दिया होने थि अगर आपके देखिए development disorder है ठीक है एदे विच की effect हो रहे है अपना बच्चा सही तरिके ना problem solving skills नहीं लगा पा रहे है मतलब cognitive है ठीक है cognitive है और अगर आप गाल कर यह emotionally effect भी है emotionally अब आप बोल सकते हैं कि emotionally disorder भी है अगर आप गाल कर यह सोशल भी है क्योंकि उसमास दे विच निया खुल के निकल था ठीक है अगर आप गाल कर यह ता शा पहले अपीद्ध है बहरा अशत्रिया मोगी लेर्निग Disability पूरा टॉपिक ही बहुत जाद म समधना जुरूरि है क्ले टलेडे कट यह ने आपक सुछ नुंकि ऑअगर चे applies कर लुद्धत समें काक्ल। नेच्स अगर आपा गाल कर ये शेकंड दे विच की है A.D.H.D. अटेंशन डिफिक्ट हाइपरक्टिविटी डिसोर्डर हाइपरक्टिविटी तो अनु क्लीर हो रहे हैं कि कुछ जादा ही अक्टिव नहीं है बच्ची हाइपरक्टिविटी मतलब कुछ जादा ही बच्ची टिक की नहीं बैढ़ दे लगा तर कुछ न कुछ कर दे रहने ठीक है जिमिके फोर एक्जांपल आपक्लास दे विच अगर तीज का आपन पता है कि क्लास दे विच दो तो तिन बच्ची जरूर हों देने जिनने कुछ न कुछ हाथ पार दर मारी जाने ने अगर कि अगर देख देने टेबल दे पर खड़ा करी जाना जा फिर अगर तौदर पास दे रहना ठीक है ता अगर दे नोर्मली देख दे लिच देख लें देख लिच तह इन इन अगर बोल दें अटेंशन डिफिक्ट हाइपर एक्टिविटी डिसोर्डर मतलब एधिड़ी ठी एक क्राश देटे भी हैं कि हर एक जगह तरह प्रिंपलाकिविए एक भुझ अपने हाथपे घ्रच लाने एंहें तो उथिक हों एक प्यूंडी सब्सक्राइब ठीक है जी फास्ट कन्वर्शेशन बहुत तेज बोल देने हैं ठीक है जी हो रहे हैं अगर आप गालक करी इमोशन सनौ भी पर हो देने जफर एक बिल्कुल जो है आप आनों दे सकते हैं ठीक है इनों बिल्कुल भी आपके सकते हैं के शांती नी हुंदी बेचाया जी अगर आप गाल करी आपना मतलब कुछ नों कुछ करते रहना हुंदी जी में फॉर एक्जामपर टेबल ते बैठेने तो हाथ पैचलाने ठीक है तो आपके आवाज आपके आपना नॉर्मली क्लासे विच बच्चे देखानों मिल देखा हैं तो अगर आपके अगर आपके उन्देने किसे वे चीज़ में प्रोपर और्ग नाइजेशन दे लगाना इनदी हरए ने हमदी है जी मैं कहन लिए कि लाई पार्ख्या है और खिलारॏ नगिता होया है बुक्स नहीं अच्छे देकर पना रख्या हुए हुआ हार इक बुक्स फर्टी बिच बीक्स देकर ह अर्गनाइजेशन दे विछ बिल्कुल भी आपका सकते हैं ठीक है इस सारा कुछ आप देख पा रहे हैं तो बिल्कुल कॉमन जे सारी हैं जो ओनना बच्चा ने विछ देखानों मिल दियाने जे में के बहुत सारे डिसीजा ने बड़ी जल्दी रहे लेन देने ठीक है जो शायदों नाली सही भी ना हूँ ठीक है लिसनिंग है जो हो चंगी तरिके ना हूँ अगर कोई टीचर समझा आ रहे है तो शायदों ना रती आननी हुएगा बड़ी आपका कैसे दे के दिवीच आंदा है AD HD मतलब Hyper sorry attention defect hyper activity ठीक है बच्छे दबारा दासरिया के इनह विच की हूँ दिया attention दी कमी हूं दिया दबारा इदनू not कर लो कि attention दी कमी हूं दिया hyper activity मतलब load तो जाला के हूं देने active हूं देने पर नेक्स अगर आपा गाल करिये अग्या आजान दें MR Mental Retardation ठीक है पहला ता मेंटल डिटारड़ेशन समझां तो पहला तपहला ही पिच्च्चर देख लो जिदिना तो हम खली हो जाएगा कि मेंटल डिटारड़ेशन किस तरिके दा डिसोडर है जा किस तरिके दा डिसिबिल्टी है ठीक है इनने पिच्छ तो बाद मिन्हों लगदा तो हम भी मैंड देवच कोई भी डाउट रहा हुएगा ठीक है एंच मेंगे एक पिच्छ सी तारे जमीं पर और आप बहुत सरी स्टूडेंट नो उस सिंपर सब्स दव multif बहुत सब्सांपर मेंटल रहा हुएगा तों कि शिएशन वे कोई भी महार अघरान दे आप कंडिशन धीक है हुए हगा अदेसंगा कोई लिटिसिबिल्टी बी दा मतलब की मतलब हुए है श्चुआ प्ट्छ इंत अनल्टली दा मतलब हुन नीए अगर आपा गाल करिये किनने की बच्चे इफेक्ट ने इस डिसी बेल्टी तो इसनों एक टेस्ट नाल मेजर किता जा सकता है ठीक है ओ टेस्ट जो कितने किता अपना IQ लेवल चेक कर देने और टेस्ट नाल आप पाहिज चेक कर सकते कि बच्ची मेंटर इटार्डेशन तो इफेक्टड हन जा नहीं अगर हान तो किननी कहा देता कि ओह इफेक्टड हन ठीक है तब बिल्कुल जिनना बच्चे इफेक्ट हन देने मेंटर इटार्डेशन तो जा फिर इंट्रेक्टड डिसेबिल्टी दे आपके कह सकते हैं तो इफेक्ट हन देने ठीक है अगर बच्चे दा अगर बच्चे दा अगर गल करिये IQ लेवल है अगर बच्चे दा IQ लेवल 52 70 है तो उसे अथे देखो कि अगर तुसे टे 50 to 70 है तो इसना मतलब जो स्टूडेंट है और मेंटर इटार्डेशन तो अफेक्टड है और किनना ही फेक्टड है माइड जयाए फेक्टड है मतलब हलका जयाए फेक्टड है ठीक है ता हलकी जी जो डिसेबिल्टी या उस दे अंदर है ज्यादा नहीं पकावांगे कि जो बच्चा आपा कह सकते हैं कि मोडरेट तरिक किननाल ठीक है मोडरेट मेंटू से कि ना ज्यादा ना कट जिसना पंजाब बिच ओस्त भी बोल देया ठीक है ना ज्यादा ना कट मोडरेट तरिक किननाल जो डिसेबिल्टी तो इफेक्टड है केटी डिसेबिल्टी तो मेंटर रिटार्डेशन डिसिबिल्टी तो इस तरह के नल आपक चेक कर सकते हैं टेस्ट लेके ठीक है अगर इस तो भी काटा आ जान दिया है डिसिबिल्टी अगर आपका गाल करिये 35 तो 50 आपका देखे ऐसी अगर मैं कमा के 22 35 है IQ लेवल किसी भी स्टूडेंट देस्ट लाइन तो बात उसे देख्या तो अगर आपका कह सकते हैं कि बच्चा काफी गंबीर है गंबी जी सिचेशन उससी बनी होई है ठीक है मेंटर रिटार्डेशन डिसिबिल्टी करके बड़ी गंबीर जी आपका कह सकते हैं के अपने मांड देख्या तो इस बच्ची नो देख पारो इस बच्ची नो देखके क्लियर हो गया होगा कि मेंटर रिटार्डेशन कि स्ट्रिकरी डिसिबिल्टी है उमीद है इच इस कलीए होगी तो हनू ठीक है जी दो बारत आज ने कवर्य अपा जो भी किता किस नोड़ी नियू पसंद तो मेट ़िए अपने अपने आपने जीब लगदा है ते बिलकुल इसन अपा विच्चोंगी बाकरिए फिर आप देखा है दिस्थेमिय एक बहुत ही आपका कैसको दियां गंभी इट से चेशन हो जान दिया क्योंकि अगर दिस्थेमिय दा सिलुशन नहीं किता जाएगा तो बच्चा के दे विचे जाना शुरू कर देंदा है डिप्रेशन दे जाना शुरू कर देंदा है तो अगर आपा लग रहे है कि बच्चा चुप चुप रहनदा है जा सएड रहनदा है ठीक है तो उसना गाल बात करके उसे प्रॉब्लम नो जानन दी कोशिश करनी चाहिए कि जो हल्की पदर्द तना हो मैसूस का रहा है ओ है कि ठीक है तो उसनों दूर करन दी कोशिश करनी हूं पदने अफेजया जान सब्च-वाद दोनो की हूं दोनों की हूं दोनों की लेंग्वियज डिसॉर्टर हूं ठीक है बत्तल बच्चा के तना है जो बच्छ पर दिस्फेजया दी गल घती एख है थी लिग्षव लिट रहनद दो प्रॉफषिश करना दे के दो रहसं पाधारें रूजन से ब्रेंगेश में यह इस हो सकता है तो बिलकुल अच से किलें करें का जान कोई विज यह पड़ियों हो झाल करीं तो अच्रुम आपपा बिलकुल फोर्ण है यहीं देखर विजन में लेखर हो सकते हैं कोई ब्रॉक्ट करें डिसफदी न विज को इक हास इसे हेड इंजुरी के आपनों ही जो डिसीबिल्टिटी अविक्षानों मिल सलिये नेक्स पगाल करें कुछ होड डिसीबिल्टीज आपकितिया है होड डिसीबिल्टीज के डियाने, और जिप्क्टरम डिसओर्डर, ठीक है बनाने हो शाय नेचर्दा हूं दाए जफर अगर आप गाल करिए इकले-कले रहना उसनों पसन दाए चुप चाप रहना है जफर अगर कोई गाल उसनों रिपीट कर दा रहना है एक चीज रहना है तो प्रॉब्लम-Solving नेक्स अगर आपा गाल करिये तो उस तो बारा आपा किता सी MR जुसों आपा मेंटल रिटारडेशन में बोल दियां तो बिल्कुल मेंटल रिटारडेशन की हुंदा है जिदे विछ अग। नेक्समेंटली सफेंटली धिवेशन की तो इसे सबस्क्राडेशन की हुथ नेक्समेंटली ऑुछ। बचल भी टल्यू प्रोब्ल्ट मेंटली साथ। गाल पनापन यू देटार गश्चिण मेंटली सुड़ी गए यू लेवल तो उस दी जो सिचुएसन है आपा क्या सकते हैं भूआ सीरिज हो जान दिया ठीक है ता एक ही हो जान दिया मैंटरीट इडिशन दिया कुछ चिजाने जो आपन पता हो निया चेंदिया निया निया ता बिल्कुल एथ अपा गाल किती सिक यह डिसीर नोट कंडिशन त ठीक है विजुड हीरिंग यह सारा कुछ आप एपडी जो है ठीक है कुछ का इसिबिल्टी ज अले एक वीडियो हो लगेगा शिर्फ एदिती उस तो बार आपनिया जो सारी इसिबिल्टी नोट कंप्लीट हो जान गें क्योंकि डिसीबिल्टी तो गिंती नियां चार तो प इसिबिल्टी अक्ट जिए विचे सिर्फ सेवन डिसीबिल्टी ज लें गई यहां थी तो अस दो बार टू ज़्टी नोट ज़ी तो अग्ट नोट नोट पूरा डिटेल देविच करांगे ता अगर अज एन उन कर देदा वीडियो बहुत जादा नंभी चली जानी इनननोब कल कवर कर देएं डिटेल देविच करांगे इंपोर्टेंट टोपिक है ठीक है कड़ी कड़ी डिसीबिल्टी ज़ी अक्ट दे अंदर आं दियाने के में इननना देविचो कोस्चिन बंद आ हार इक चीज और सिर्फ इनना दो एक्ट्स नोग कंप्रेट करके तो जो चार तो पांच जो डिसेबिल्टी जनो अनना अपना पूरा तो पूरा लर्निंग डिसेबिल्टी टॉपिक जो है कंप्लीट हो जेगा अगर समझ आया है सारा कुछ ता लाइक करो शेयर करो तो कमेंट करके अपनी रिव्यू जरूर देया करो ताकि मैंनू पता लगद अपने जो प्रवाइड करवाई जान देने ठीक है तुसे जाके चैनल नो विजट कर सकते हो ति बिल्कुल पता लग जेगा तहाँ ठेक है फेल्फूल हो पूरा तो अडली तुसे जाके उसनों चेक कर सकते हो सब्सक्राइब कर साथा जिकर तो नो नू नो जरूरत है था क लिए अच्छलों मिल दिया फिर नेक्स्ट वीडियो दिविच नेक्स्ट वीडियो दिविच इस टॉपिक नो कम्प्लेट करांगे थैंक यू